नमस्कार बेलुका शाड़े शात वजेको नेपाल लाइब समचार मां श्वागत छा मां डिवी हड़का सुरूमा पर्मक्षमाचार शिर्षा खरू MCC समझाउता संसद मा टेवल गरने विशेमा सत्ता गठवन्दन अजई अन्यनित सत्ता स्थाजेदार दल नेकपा मावधी केमरा र एकिकरित समाजबादी द्वारा शुक्रबार पनी विरोध परदाशन MCC लाई लियर अमेरिकार चिनले बनाए आपनो पोजिशन इंक्षा भड़काऊने गतिविदी स्विकारे नहुने अमेरिकी राजदुत रेंडिवेडी को भनाई अमेरिकाले कुट्नी तिक धमकी दिना सुरुगरे को चिन को आरोग कुरा नमिल्दा नमिल्दाई गठ्स बंदन जोगाउन बल गर्णुको अउचित्ते नरहे को कांग्रेश महमंत्री गगन थापा को टिपपणी मंत्री परिषद मा रहदा सम्म परधान मंत्री को धारणा नही आफनो पनी हुने मंत्री रामकुमारी जहांकरी को भनाई रा आईशिशी पुरुष्टी ट्वांटी विश्वकव गलोबल छनोट अंतरगते घरे लुटोली ओमान विरुद्धको खेलमा नेपाल उनचालिस रनले बिजाई एक्षे अठार रनको सामानने लच्चे पच्छायको ओमान शत्र अबरमा अठात्त रन बनाएर अलाउड सामान रामरुषा ढुक्का उनोस ठाचे ठाचे तीसेल ते यही लिना आक उनस्तरे प्रम्मिंको परपरद नाम मारबल अब शमचार बिष्टारमा सत्ता गठ बंदनले शुक्रबार पनी एमशीशी सम्जाउता संक्सदना टेवल गरने विशे मा सहमती जुटाउना साके ना बरधान मंत्री निवाश बालु आटारमा शुक्रबार बिहाना बसे को वैठक मा सहमती न जुटे पसी 201 बजे बसे को परतिने दिसवा वैठक नियमित कारेशुची अनुशार अगी बढ़े र आइतबार सम्मका लागी स्तगित गरिये कुशा संचार शुचना तथा परवेदी मंत्री ग्यनेंडर भादर कार किले 8 गते अग आइतबार 10 बजे पुन्हा वैठक बसने र सो वैठक पची आफ हरू एवटा निश्कर्षमा पुगने बताय का सन। यस लाई निणे मा पुरांग छेन। वैठक बेहिबार शाजपनी बसे को थियू। तर सहमते जुटना नशके पची शुक्रबार ब्यहनालाई वैठक सारी को थियू। वहिबार को वैठक सकीनाशात प्रधान मंत्री देवबा एमाले अदक्ष केपिशर मा उलिलाई भेटना पत्नी आरजो देवबा सैद बालकोट पुगे गा थिू। रब तेतिके दायु तो महिने बार – बार बार बने आठाए, सम्षद माई जुबंत बनाऊना औराज मारे मूत्त प्रमुक पर्तिपक्षी दल को प्रमूख बिधा। सब्ता शाजेदार दल नेकपा मावधी केंडर एकिकृत समाजबादी का युबा विद्यार्थी संगठन ले भने सब्ता शाजेदार दल नेकपा मावधी केंडर एकिकृत समाजबादी र जाशपा लगाद का दलहरू टेबल हुनाई नादेने पक्षेमा शाज अमेरिकी सहयोग नियोग मिलेनियम चैलेंज कर्पोरेशन एमशेशी सम्जवता लाई लियरा अमेरिका रत चिनले आपनो पोजिशन बनाए काशन नेपाल का लागी अमरिकी राजदुत रेंडि वेरी रा चीनिया प्रराष्ट प्रवक्ता वांग उन्पिन ले पक्षे र विपक्षे मा छुट्टा छुट्टे दहरा राखे काशन हाल नेपाल मा भहिरेको एमसेसी विरोधी परदर्शन लाई लियरा नेपाल का लागी अमरिकी राजदुत वेरी ले विरोध का नाम मा हिंग्षा भड़काउने गतिविदी आफियर लोई सुइकारे नहुनि बतायकाशन नेपाल मा हाल एमसेसी सम्झावता का विरुद्ध मा भहिरयको परदर्शन लाई लेरा उनले इस्तो टिपपणी गरेका हुन समाजिक संजाल फिर सुक्मा लेक देए उनले आफ हरु वाक शोतंत्र तारल तत्थे मा अधलेत खुला वाश को बलियो शमर्थक रहेको उल्लेक गरेकाशन एमसेसी को विशेमा पनी हामरो धारणा तेही हो आफनो विचार विक्त गर्न पाउनू लोक्तंत्र को अंतर नहिते विशेवस्तो हो र सबैलाई आफनो धारणा शांती पुर्वक राखना शुट होनू परसा उनले भनेकाशन तरह हिंग्षा या हिंग्षा भढ़कावनी किसम का विचार हरू सुईकारे हुदाई ना एशाई बीच चिनिया प्रणाष्ट परवक्ता वांग अनपिन ले एमशिशिलाई लेर अमरिकाले नेपाल मा थी कुटनितिक धमकी दिना सुरू गरेको पतायका सन। अमरिकी सहाई एक्षाचीव डोनाल्ड लूले कही दिन अगाड़ी नेपाल का सिस्ट नेतारू संगा छुट्टे टेलिफन बार्ता गरेका थी तेस पसी उनियरू संगा नोजिक रहेका कही नेताले संचार मार्ध्यमा लूले फेवरोरी अठ्था समा मां एमसिसी सम्जवता लाई अनुमदन गर्ना वा अमरिका संगा को नेपाल संगा को समंदा शमक्षा गर्ना दबाब दियेको पर्तिकिरिया दियेका थी जसको नेपाल स्थित अमरिकेत दावासले खंडान गरी शग्येको छा तर लूले एमसिसी अनुमदन गर्ना धिलाई हुनुको पसाड़ी चीनको हात रहेको दावी गर्दे आयका शन नेपाली कांग्रेस का महामंत्री गगन थापाले कुराकानी पनी नमिलने भाय पसी गठफंदन जोगाउन बल गर्नोंको अउचिते न रहेको बताएका शन शुक्रवार संग्षत बैठक पसी पत्रकारलाई पर्तिकिरिया दिदै उनले इस्त बताएका हुन उनले कुराकानी मिले का कारण गठफंदन बनेको बताऊं दै नमिलेको अवस्तामा टुटाऊनू सुभाविक रहेको बताए थापाले आफोरुको फरक फरक राजनेतेक दल रहेको नविर्षन आगरह गर्दै संगहिन्ने विश्वास भायर एक ठाउं आईपुएको उल्धेक गरे अहीले यम्शेशी को बिरोदमा जनम मा छा भहनेरा गठफंदन का अनने दल त्यता लागने तरक कांग्रेशलाई मात्राई भारी बकाउने कारे शयहन नहुने उनको भनाई थियो थापाले अनुदानमा प्राप्त यम्शेशी समेत नलिये पसी नेपाल ले पुर्वादार बनाऊना का लागी कसाई संगह पैशालीनी अवस्ता नरहने बताय का संद्सुक्रबार प्रतिनिदी सभाको वैठक बाट बाहरी दै उनले एती बेला सबै जिम्यार बननू परने पताय का संद्सुक्त नेपाले कुने की बने पुर्वादार बनाऊना का नीम्टी। नेपाली का अंग्रेस का सांग्छाद शशांक कोईडालाले परधान मंतरी शेर बहादुर देवबास संग एमसेसी पास गराउने वा सत्ता जोगाउने बिकल्प मात्रे रहेको बताये काशन। नेकपाई गरित समाजबादी की सचीब एवं शहरी विकाश मंत्री रामकुमारी जहाकरी ले मंत्री परिशत मा रहादा सम्म परधान मंत्री को धाराना दाखना उपिक्त नहुने बताये की हुन। मंत्री ले राहेको धाराना बंदा खरक भायरा दाखना उपिक्त नहुने बताये की हुन। जाक्रिले आफनो पार्टी को धाराना भने भोली को बैठक पसी आउने बताये की सिन। उनले निपाल को आंतरिक राजनितिमा नाबाशे धंगले की चलो हलना एम्सेसे लेये को बंदाई। राष्ट को हित्र सरकार को विशोष नियता का लागी तेस्ता विशे बाटा स्वसेत रहनु परने बताये। यसा इगरी पुर्वप्रधान मंत्री तथा निक कपा एकिकरित समाज बादिका सांग्सद जालना तखना अले एम्सेसी सम्झावतालाई संक्षोधन बिना संक्षद बाटा पारिद गरना न दिनी बताये करशन। सरकार ले COVID-19 बिरुद्ध को आकस्मिक परतिकारे का लागी 222 ले उपलब्द गराउनी रिंड साहेता सुईकार गरने निले गरेको सा। वही बार वसे को मंत्री परिशाद वैठकले आकस्मिक परतिकारे रा जोखिम को पुर्वत तयारी को लागी 222 ले अठारम मिलियन अमेरिकी डलर करीब दुए अर्बाट 14 करोड रुपईया थप रियन सहायता सुईकार ने निले गरेको सुचना संचार्त था पर्विदी म मंत्री एवं सरकार का परवक्ता गैनन दा भादर कार के लिए बताय कासन सरकार ले ये सागी पनी विश्व बयंक पाट और को भीड विरुद्ध को खुब घरित का लागी रिन शाहता सुईकारे को थियो इस तई मंत्री परिशाद वैठकले रास्ते वीमा सस्तान संचालक समेतिक आधक्षय गंगाराम करनेल ले दिये को राजे नामा सुईकित करे को सा नवी करणिया उरिजाद अनुदान निती 2088 सुईकित गरने मुलुकी फोजदारी कारे विदी सम्हिता 2044 को अनुशुची एक एरफिर गरने निणैपनी भयको मंत्री कार के लिए जानकारी चंदा असुली को नाम्मा घयर कानुदी क्टिया कलाप गरदाई आयको एक समह पक्राव परे कोसा चंदा असुलिका लागी बम जस्तो देखीने शंकास्पत बस्तो होक्स रागदय आतंक स्रिजना गर्ने समुहलाई पर्धेशे को प्रहरी टोली जिल्ला प्रहरी कार्या लए जापार इलाका प्रहरी कार्या लए अनार मणी को टोलीले पकराव गरेको पक्राव पर्नेहरुमाद जापाको गौरादह नगरपालीका दुईका 38 वर्षिय सुमंद कुमार कारकी, जापाकाई कनकाई नगरपालीका 3 का 41 वर्षिय विश्म थापा, दमक नगरपालीका 9 का 15 वर्षिय देवी बास्कोटा, गुरागाईं कनकाई नगरपालीका 3 का पांस्काद एक पर्धिप शोड़िनु रखेत शाथ को बिस्फटकत पदार्थ संबंदी को सुर अंतरगा टीनीको Act मोबाईल हिमालश्रक्षा परिशर नेपाल इंचाज केंद्रिय कमिटी, इंचाज कोशियन्चल कमिटी, अधक्षा कोशियन्चल कमिटी, अधक्षा मेचियन्चल कमिटी, इंचाज मेचियन्चल कमिटी का अस्ताक्षेर मात्र भायका चापरू दस्थान बरामत भायका शन। हामी नेपाल लाइब समचार मा चाऊंग अब अंतराष्टिय समचार सन दुएजार आठ मा भारत को अहमदा बादना भय को स्रियल ब्लास घटना का उननपचास दोसी मद्धे ओर्टिस जनालाई फांसी को सजाये सुनाई को सब्सक्राइब सब्सक्राइब गुजरात को अहमदाबाद सहर मां 70 मिनेट भित्र एक पसी और को गरी एकके सोटा बंबिस्फोट भाय का थिये यो धमाका को जिम्मा इंडियन मुजाहिदिन र हरकत अल जिहाद अल इसलामी नाम को चरम पन्थि संगठन ले लिये को थियो गुजरात एटी एस और थात आतंकबाद बिरुदी दस्ताले धमाका मां संधिक्द रह को मुक्ती अबुबसिर संगई 9 जनालाई पक्राव गरे को थियो संद यजार सुर मां आठ बर्श पसी और को एक अभियुकत नासिर लाई पनी पक्राव गरे को थियो घटना लगत्ताई गुजरात को सुरेंद्र नगर जिल्ला मां तीन जनालाई पक्राव गरे को थियो पक्राव पर्णे मां हुसेन इब्राहीम, हासिल महम्मद रा अब्दलकादिर रहका थियो अभियोग पत्र मां पचास जनालाई अभियोगत बनाई ये को थियो नेपाल लाइब समचार मा आवा खेल समचार बैटिंग न चले पनी घातक बलिंको साथ पायको नेपाल ले आईसेसी प्रूस्टी ट्वांटे विश्यकप गलोबल चनट अंतर गत घरेल टोली ओमान विरुद्द को खेल मा जीत आत्त बारेको स शुक्रबार समपन्न खेल मा घरेल टोली लाई 49 रनले पराजित गरदाई नेपाल ले परतियो गितामा बिज़ेई शुरुआत गरेको हो नेपाल ले दियेको एक्षे 18 रनको लक्षे पक्ष्याएको ओमान सत्रोबर मा अठत्तर रन में समेटियो उमान का लागी नसिम खुशी शरबादिक 24 रन बनायरा आउट भए उनले 18 बलमा एक चोवकार दोई छक्का प्रहर गरे तर अन्ने बैटर ले भने दोहरु अंकमा रन बनाउन शके नन उमान का लागी जतिंदर सिहार र अमिर कालिम ले 99 रन र खवार अलिले साथ कली मुलाले 5 आयान खानले तिन कप्तान जिशान मकसुद ले 2 रन बनाउन दा कसे परजापती सुन्ने रन मा आउट भए नेपाल का लागी कमल सिंग अईरी ले 2 विकेट लिदा कप्तान संधित लामीचाने र दिपेंदर सिंग अईरी ले 2 विकेट ले एता अभिनास बोहरार जितिंद्र मुखिया ले समान एक एक विकेट लिए तिस अगी अल अमेरात किरिकेट मैदान मा टोष हारेर अभ वैटिंग मा उत्रिये को नेपाल ले निर्धारित विशोबर मा एक से सत्र रन बनाएको थियो नेपाल का लागी मद्देक्रम का आरिफ शेकले सर्वादिक 38 रन बनाऊन वायक अन्ने खेलाडी भने क्रिजमा चलना सकेनन येता कफ्तान संदिप लामीज हाने ले शोरर रन को योगदान दिये इसताई मद्देक्रम का यूबा बैट्समेन लोकेश बमले शोरर र पुर्वकप्तान गेनेंद्र मलले पन्र रन बनाए खराब सुरुआत का बाब जोत इनिंग समालना आयका लोकेश बम सत्र बलमा एक छक्का शेत शोरर रन बनाए र क्यास आउट भए नेपाल का लागी दिपेंद्र सिंग अईरे ले 11 रन बनाए रा आउट भए औन्ने खेलाडी ले भने दोहरो अंकमा रन बनाऊना सके नन नेपाल लाइब समजार सक्यों अन्ते मा मुख्य समजार का सिर्षखरू फिरिये पटक MCC समजाउता संसद मा टेवल गरने विशे मा सत्ता गठ बन्दन अजई अन्यनित सत्ता स्थाजेदार दल नेकपा मावधी केंडर र एकिकरित समाजबादी द्वारा शुक्रबार पनी विरोध परदाशन MCC शिलाई लियर अमेरिकार चिनले बनाए आपनो पोजिशन इंख्षा भड़काउने गतिविदी सुईकारे नहुने अमेरिकी राजदुत रेंडिवेडी को भनाई अमेरिकाले कुटनी तिक धमकी दिना सुरू गरेको चिन को आरोग कुरा नमिल्दा नमिल्दाई गठ्ष बंदन जोगाउन बल गर्णुको अउचित्ते नरहेको कांग्रेश महमंत्री गगन थापा को टिपपणी मंत्री परिषद मा रहंदा सम्म परधान मंत्री को धारना मैं आफनोपनी हुने मंत्री रामकुमारी जहांकरी को भनाई भारत को अहमदाबाद मा भयको सिरियल बलास कटना का उनन पचास दोशी मत्दे 38 जनालाई फांशी को सजाए 26 जुलाई 2008 मा गुजरात मा भयको विश्वट का 11 जनालाई जन्मकाईद रा आईशीशी पुरुष्टी 20 विश्वकव गलोबल छनोट अंतर गते घरे लुटोली ओमान विरुद्ध को खेलमा नेपाल 49 रनले बिजाई 188 रन को सामान ने लच्छे पच्छाएको ओमान शत्र अभरमा अठत्त रन बनायर अलाउड नेपाल लाइब समझार आजलायति नहीं हम्रा और ने कारेक्रम नेपाल लाइब को फस्वेज यूटूब चैनल ट्वीटर हम्रों वेबसाइड नेपाल लाइब डाट कमा पढ़ना रहना सकना हुने साथ नमस्कार